दोस्तों, अभी एक दिन पहले मैंने वीडियो बनाया था Jim Corbett की biography के बारे में, उनके बचपन से लेके बाद तक का। तो क्योंकि आप लोग Kenneth Anderson को भी बहुत पसंद करते हैं, मैंने कई बुक्स की हैं उनकी स्टोरी नरेशन। पहले बहुत सारी स्टोरीज में सुनाया करता था अपने इसी चैनल पे, अब तो मैंने एक नया चैनल बना दिया है। अगर आपने वो सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए, जहाँ मैं हंटिंग स्टोरी सुनाता हूँ नरेशन पुराने हंटर्स की। चैनल का नाम है vivek Awasthi wild life stories. तो उसमें आपको पुरानी स्टोरी इस चैनल मिल जाएंगी और पिछले दो तीन महीने से वो नया चैनल बनाया है। तो मैंने सोचा कुछ आपको Kenneth Anderson के बारे में बताऊं, जब एक ही वीडियो में सारी इन्फॉर्मेशन आपको Kenneth Anderson के बारे में मिल जाएगी तो आपको उनकी स्टोरी सुनने में और अच्छा लगेगा। तो दोस्तों, आपको ये तो मालूम है कि Kenneth Anderson साउथ इंडिया में रहते थे। कई लोग बोलते हैं कि Kenneth Anderson साउथ इंडिया के Jim Corbett थे। कई लोगों को लगता है Kenneth Anderson और Jim Corbett एक ही टाइम के थे या अलग-अलग टाइम के थे। बहुत सारे लोगों ने मुझसे पूछा है क्या एक दूसरे को जानते थे। तो दोस्तों, एक ही टाइम पे काम कर रहे थे, लेकिन Kenneth Anderson छोटे थे Jim Corbett से। Jim Corbett का जन्म हुआ था 1875 में और Kenneth Anderson का जन्म हुआ था 1910 में। यानी कि जब Jim Corbett 35 इयर्स के थे तब Kenneth Anderson पैदा हुए। अब आप समझ लीजिए कि 20-25 साल का होने में जब तक Kenneth Anderson 25 साल के हुए कि वो शिकार कर सके, Jim Corbett 60 साल के हो गए थे। वो टाइम था जब वो शिकार छोड़ रहे थे। तो आप कह सकते हैं दोनों एक दूसरे के टाइम के थे, लेकिन वर्किंग टाइम देखेंगे तो दोनों का अलग-अलग था। तो Kenneth Anderson का जन्म हुआ था 1910 में और इनका जन्म हुआ था सिकंदराबाद में। ये स्कॉटिश फैमिली से बिलोंग करते थे, यानी स्कॉटलैंड के थे। अब दोस्तों, स्कॉटलैंड क्या है? स्कॉटलैंड, आयरलैंड, इंग्लैंड और शायद एक आध कोई और है, इनसे मिलके बनता है ब्रिटेन, जिनकी हुकूमत थी इंडिया में ब्रिटिश गवर्नमेंट। तो जब अंग्रेज बोलते हैं तो इंग्लैंड के भी हैं, आयरलैंड के भी हैं, स्कॉटलैंड के भी हैं। तो Jim Corbett क्या थे? Jim Corbett भी अंग्रेज थे, लेकिन वो आयरिश थे, आयरलैंड के थे। हालांकि उनकी माताजी स्कॉटलैंड की थी। तो ये दोनों इंग्लैंड के नहीं थे। Kenneth Anderson स्कॉटलैंड के थे, Jim Corbett आयरलैंड के थे। लेकिन Kenneth Anderson छह पीढ़ी पहले से इंडिया में रह रहे थे। तो आप समझ लीजिए कि पूरी तरह से इंडियन ही थे, सिर्फ स्किन का कलर गोरा था। बहुत बढ़िया कन्नड़ बोलते थे और बहुत बढ़िया तमिल भी बोलते थे Kenneth Anderson. तो स्कॉटिश फैमिली से थे जो छह पीढ़ी से यहाँ रह रही थी। इनके पिताजी का नाम था डगलस स्टुअर्ट Anderson और ये सुपरिटेंडेंट थे एक डिपार्टमेंट में जहाँ पे मिलिट्री के ऑफिसर्स को सैलरी बांटी जाती थी और उनको ऑनरेरी रैंक दिया गया था कैप्टन का। और Anderson की मदर का नाम था लूसी टेलर और ये ग्रैंड डॉटर थी जॉन टेलर की और इनको काफ़ी ज़मीन मिली थी, इसीलिए Anderson के पास वैसे उन्होंने कुछ बहुत खरीदी भी थी, करीब 200 एकड़ ज़मीन थी अलग अलग जगह पे, तो इनकी मदर को काफ़ी ज़मीन मिली भी थी। और जिस तरह से बाकी स्कॉटिश लोग यानी स्कॉटलैंड के लोग शौक़ रखते थे शिकार करने का, Kenneth Anderson का एक बहुत बड़ा शौक़ था शिकार करने का। और Kenneth Anderson की जो स्कूलिंग हुई थी वो हुई थी बिशप कॉटन बॉयज़ स्कूल में, और जो उनकी कॉलेजिंग हुई थी वो हुई थी सेंट जोसेफ कॉलेज बैंगलोर में। जब Anderson ने अपनी कॉलेजिंग पूरी कर ली तो उनको भेजा गया लॉ की पढ़ाई करने के लिए स्कॉटलैंड, एडिनबर्ग। कुछ दिन तो उन्होंने पढ़ाई करी लेकिन उनका मन लगा नहीं वहाँ पे, पढ़ाई छोड़ के वापस इंडिया आ गए और नौकरी करने लगे। पोस्टल एंड टेलीग्राफ डिपार्टमेंट, जिसको बोला जाता था पीएनटी डिपार्टमेंट। अगर हमारे जो टेलीफोन है जिसको आजकल लैंडलाइन बोलते हैं, पहले ये ज़मीन से नहीं जाते थे, टेलीफोन के खंभे होते थे, वायर जाते थे, तो उस टाइम पे इसको लैंडलाइन नहीं बोलते थे। लैंडलाइन क्यों बोलेंगे, जब लैंडलाइन तो तब बोलते हैं ना ज़मीन के अंदर जाते हैं, तब उनको पीएनटी लाइन बोलते थे कि टेलीफोन है पीएनटी डिपार्टमेंट का, पोस्टल एंड टेलीग्राफ। तो कई साल उन्होंने नौकरी की उसमें, और उसके बाद ये नौकरी करने लगे ब्रिटिश एयरक्राफ्ट कंपनी थी, बाद में उसका नाम हो गया था एच ए एल, मेरे ख्याल से हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड शायद, पक्का नहीं है। तो उसमें नौकरी करने लगे फैक्ट्री मैनेजर के रूप में। जब आप Anderson की शिकार स्टोरी सुनेंगे तो उसमें अक्सर वो बोलते थे कि मैं अपनी नौकरी से, अपनी फैक्ट्री से छुट्टी लेके आया हूँ, मेरी छुट्टी नहीं थी। कई बार उनको टेलीग्राम मिलते थे कि आ जाइए man Eater काम कर रहा है, लेकिन उनको छुट्टी मिलने में टाइम लग जाता था। तो वो सारी घटनाएं उस टाइम की हैं जब वो एच ए एल में काम करते थे, पी एन टी डिपार्टमेंट में नहीं। 1972 में उनको प्रोस्टेट कैंसर डिटेक्ट हुआ था और 1974 में Kenneth Anderson की कैंसर से डेथ हो गई थी। Kenneth Anderson का मानना था, वो जड़ी बूटी की दवाइयों में बड़ा यकीन करते थे और जब उनको कैंसर भी हुआ तो नॉर्मल ट्रीटमेंट लेने से उन्होंने मना कर दिया था, जड़ी बूटियों वाला ही इलाज करते थे। हालांकि एक बार उनके ऊपर man Eater ने अटैक कर दिया था, वो घायल हो गए थे। उस टाइम पर उन्होंने पेनिसिलिन ली थी कि अगर वो नहीं लेते तो इन्फेक्शन से उनकी डेथ हो जाती। लेकिन उसके अलावा वो अपने साथ एक पेटी रखते थे जिसमें जड़ी बूटियाँ इकट्ठा करके रखते थे, क्योंकि Kenneth Anderson जो जंगल जाते थे ना, बहुत सारा टाइम ऐसा होता था कि वो गन लेके आते ही नहीं थे। उनकी स्टोरीज़ में भी है, अगर आपने इसी चैनल पे प्लेलिस्ट में आप जाओगे Kenneth Anderson की जो स्टोरीज़ हैं, और मेरा जो दूसरा चैनल है vivek Awasthi wild life stories, उसमें अभी करंटली Kenneth Anderson की ही स्टोरी चल रही है, सीरीज चल रही है। तो जंगल में जाते थे, कई बार ऐसा हुआ कि एक बार तो उनके बेटे डोनाल्ड Anderson वो जंगल में गए, पेड़ के ऊपर बैठे थे, फोटोग्राफी करनी थी। ये फोटोग्राफी के लिए बहुत जाया करते थे और एक हाथी ने उनके बेटे पर अटैक कर दिया। रात को आवाज़ आ रही है और ये एक हट में थे, दूर, सुन पा रहे हैं लेकिन बंदूक थी नहीं। तो एक साथ में बंदे को लेके जो केयर टेकर था उसको लेके गए, ज़ोर ज़ोर से आवाज़ कर रहे थे और फिर उसके बाद में वो पेड़ टूट के गिर गया जिसमें डोनाल्ड Anderson बैठे थे। और जब वो गिरे तो हाथी पास में था, तब तक में इन लोगों ने लालटेन लेके आए थे, इनके पास बंदूक नहीं थी Kenneth Anderson के पास। जोर जोर से आवाज़ लगाई तो हाथी जो कि इनके बेटे को पकड़ने वाला था वो इधर मुड़ा, इनकी तरफ आया, तब तक इनके बेटे छिप के पेड़ की ओट में चले गए और इन लोगों ने भी ओट ले ली। तो ऐसी कई घटनाएं हुई जब ये जंगल हथियार लेके जाते ही नहीं थे। ये भी नहीं कि हथियार ले लें कि भाई ज़रूरत ना हो, उसका रीज़न ये था कि जो शिकारी होता है ना दोस्तों, उसको कुछ भी करो शिकार की लत लग जाती है, वो मौका तलाशता है शिकार करने का, ये फैक्ट है। और जैसे जिसको शराब की लत है वो कोई भी बहाने से कोशिश करेगा कि वो शराब पी ले। जिसको सिगरेट की लत है वो कोई भी बहाने से, अगर उसका सिगरेट नहीं है तो नहीं पिएगा, लेकिन अगर रखी है डब्बी तो वो कैसे करके भी कोशिश करेगा कि मैं वो सिगरेट पीऊँ। यही शिकारी के साथ होता है। अगर उसके पास बंदूक है और उसको बहुत अच्छा जानवर मिल गया, भले ही वो कितना कंजर्वेशन वाला बन गया हो, उसके अंदर एक शिकारी छुपा हुआ है और उसका मन करेगा कि मैं गोली मारूं। इसलिए Kenneth Anderson बंदूक ही नहीं लेके जाते थे कि ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी। तो कुछ बार ऐसे सरकमस्टेंसेस हो गए थे कि बुरी तरह से फंस गए थे कि बंदूक नहीं है तो कुछ कर नहीं पा रहे हैं। तो ये जंगल जाते थे, जड़ी बूटियाँ इकट्ठा करते थे, ध्यान लगाते थे और जंगल में ऐसे ही घूमते रहते थे। कई बार टूरिस्ट लोगों को भी लेके जाते थे। अभी जो मेरी करंट स्टोरी चल रही है उस वाले चैनल में, मेरा जो स्टोरी चैनल है vivek Awasthi wild life stories, उसमें बुक चल रही है द टाइगर रोड्स। तो उसमें जो करेंटली चैप्टर चल रहा है वो इसी तरह की घटनाओं के बारे में है, जिसमें कि एक उन्होंने काला जादू के बारे में बताया कि उन्होंने अपनी आंखों से देखा कि काला जादू हुआ। एक में वो जंगल घूमने गए थे, उनको कुछ अंग्रेज टूरिस्ट मिल गए, उनका परिचय नहीं था, वहीं जान पहचान हुई और उन्होंने बोला, अंग्रेज वो ढूंढ रहे थे एक मंदिर, कि उन्होंने सुना है कि एक पुराना एंशिएंट मंदिर है जिसके खंडहर है जंगल में, तो इनको वो मंदिर मालूम था। तो ये बोले कि आप अकेले तो ढूंढ नहीं पाओगे, बहुत दूर है, चलो मैं ले चलता हूँ। तो ये लेके गए और जब वहाँ लेके गए तो मंदिर पूरा जो पवित्र स्थल है वहाँ नंदी जी की मूर्ति बैठी थी, चार पांच मूर्तियाँ और थीं। तो ये बोल भी रहे कि जब मैं गया तो उसके पहले जब गए तो ये जूते पहने थे, तो ये बोल रहे हैं कि देखिए जब यहाँ पुजारी पूजा करते थे नंगे पैर करते थे और मैं यहाँ पे जूते पहन के खड़ा हूँ, मुझे बड़ा अफसोस हो रहा है। लेकिन वो खंडर था, झाड़ी झाड़ियाँ वगैरह थी, तो इसलिए। तो जब इनके अंग्रेज़ साथी गए तो उन्होंने बहुत सारी चीज़ें थी, एक लैंप था ब्रास का पुराना, वो Anderson ने पहले भी देखा था और वो अंग्रेज़ अपनी वाइफ के साथ गया था, तो उसने वो लैंप उठा लिया। वो बोला ये मुझे पसंद आ रहा है, एज ए सोवेनियर में ले जाऊँ। तो Anderson ने मना किया कि देखिए ये पुराना है, इसको आपको ले जाना नहीं चाहिए। तो उनकी वाइफ ने भी बोला कि उसका नाम जॉन था कि भाई जो आ, कैप्टन नीड था लेकिन जॉन नीड, तो उसकी वाइफ ने बोला कि देखो हमें इसकी ज़रूरत नहीं है, तुम्हें इसको नहीं उठाना चाहिए। तो वो थोड़ा ऑफेंसिव हो गए, क्यों ज़रूरत नहीं है, मुझे तो इसकी ज़रूरत है, और उठा लिया। उठा के जैसे उस दिन उनको ऊटी जाना था और ये जगह ऊटी से 10-15 किलोमीटर ही थी, उनको घूमने जाना था, तो वो वहीं से घूमने ऊटी चले गए। और जब ऊटी गए तो उनको बहुत तेज़ बुखार आ गया और इतना बुखार आया उनको एडमिट कराया गया। तो डॉक्टर ने बोला कि या तो ये मलेरिया का बिगड़ा हुआ रूप है और या फिर काला बुखार है। अगले दिन 106 बुखार आ गया और कुछ समझ में नहीं आ रहा था करना क्या है। तो डॉक्टरों ने भी हाथ खड़े कर दिए, उनकी वाइफ से बोला कि हमें मालूम नहीं चल रहा है ये बीमारी क्या है। तब कैप्टन नीड जो थोड़े होश में थे वो बोले कि मुझे पता है ये बीमारी क्या है, मुझे वो लैंप ले जाके उस मंदिर में वापस रखना है, अगर मैंने कल नहीं रखा तो परसों मैं मर जाऊंगा। और वो लैंप उस वक्त हॉस्पिटल के रूम में ही रखा हुआ था। इनकी वाइफ भी बोल रही थी कि जब कितना भी कोशिश करो उस लैंप से निगाहें हट नहीं रही थी। तो इनकी वाइफ ने बोला, तो डॉक्टर ने बोला, हंसने लगे डॉक्टर कि ऐसा कुछ होता है क्या? वो बोले आपकी मर्जी है, आपको करना हो, लेकिन अगर आप लेके जाओगे इनकी तबीयत बहुत ख़राब हो जाएगी और मेरी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। तो लेकिन वो कैप्टन नीड जिद पे अड़े थे कि मुझे मंदिर जाना है, वो लैंप वापस रखना है। तो इनकी वाइफ बोलती है कि मैं टैक्सी करके जाती हूँ, मैं रख के आती हूँ। तो वो बोले नहीं, अगर मैं नहीं जाऊँगा तो बात नहीं बनेगी क्योंकि उठाया मैंने। तो वो टैक्सी करके चले। Kenneth Anderson सड़क पे घूम रहे थे, वॉक कर रहे थे उस रोड पे। अचानक टैक्सी ने उनको क्रॉस किया और Kenneth Anderson को पहचान के उनकी वाइफ ने टैक्सी रुकवाई, क्योंकि उस रास्ते में टैक्सी चलती नहीं थी। Anderson ने भी सोचा क्या चक्कर है, टैक्सी काली पीली वाली। वो भी गए, देखा तो कैप्टन नीड कंबल अम्बल लपेट के पड़े हैं, उनकी वाइफ है। मैटर बताया गया तो Anderson फ़ौरन गाड़ी में बैठे और उस मंदिर का रास्ता ड्राइवर को बताने लगे। मंदिर से एक डेढ़ किलोमीटर पहले गाड़ी रुक गई क्योंकि आगे जा नहीं सकती थी। तो कैप्टन नीड इस कंडीशन में नहीं थे कि वो चल सकें। तो Anderson ने समझाया कि आप मत जाओ, आपने जो करना था कर दिया, भगवान को भी दिख रहा है कि आपने क्या किया, अपनी गलती का प्रायश्चित किया, तो मैं और आपकी वाइफ जाके वो रख देते। वो मान गए। ये और इनकी वाइफ गए, कैप्टन नीड की वाइफ और Anderson, और लैम्प को उसी जगह पर रख दिया जहाँ था। फिर उनकी वाइफ घुटनों बैठ गई, रोने लगी, हाथ जोड़ के प्रार्थना करने लगी और Anderson देख रहे थे, फीलिंग को समझ रहे थे। और जैसे ही वो लैम्प को रख के वापस आए देखा तो इनको कैप्टन नीड को बहुत ज़ोर से पसीना आ रहा था और माथे को छुआ तो बुखार उतर चुका था और उनकी वाइफ बहुत ज़ोर से फफक फक के रो रही थी और इनको समझ में आ गया था अब इनको हॉस्पिटल ले जाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक हो गए, तो डायरेक्ट ऊटी लेके गए और वो ठीक हो गए। ये घटना Kenneth Anderson ने अपनी कई कहानियों में से एक कहानियों में बताई है। जब वो जंगल में बिना बंदूक के गए थे तो Kenneth Anderson के हिसाब से जंगल सिर्फ शिकार करने के लिए नहीं था, जंगल जंगल की ब्यूटी को एंजॉय करने के लिए था। जैसे अभी मैं जंगल में खड़ा हूँ दोस्तों, ये पीछे का पहाड़ आपको दिख रहा है, टाइगर टेरिटरी है। थोड़ी देर में आवाज़ें आनी शुरू हो जाएंगी, बार्किंग डियर की कॉल, कई बार टाइगर की कॉल, कई बार लेपर्ड की आवाज़ भी आती है, कल लंगूर की कॉल आ रही थी। तो ये जंगल को फील करने का है कि आप जंगल को फील करो, कोई बंदूक से नहीं फील करना है, आंखों और कान से फील करना है। असली जंगल का मज़ा इसी में है। और अभी भी आज एक सब्सक्राइबर आए हुए हैं, उनसे थोड़ी देर मीटिंग हुई तो उन्होंने बोला कि वो पहले बॉम्बे ऐसी जगह घूमते थे जहाँ पे टूरिस्ट डेस्टिनेशन होती है। उन्होंने मेरे वीडियो देख के बोलते हैं वाइल्ड लाइफ का इंटरेस्ट जगह, और इसलिए जगह कि जंगल की जो ब्यूटी बोले आपके चैनल में दिखती है वो देखने को नहीं मिलती है, और उसी से उन्होंने इस बात को रियलाइज़ किया, वो इसीलिए आए भी हैं और वीडियो तो देखते ही हैं रोज़। ऐसे बहुत सारे लोग बोलते हैं। तो Kenneth Anderson भी इस बात को रियलाइज़ करते थे। बहुत सारे ऐसे मौके हैं जब वो बिना बंदूक के जाते थे, सिर्फ कैमरा लेके जाते थे और कई बार कैमरा भी नहीं ले जाते थे। Kenneth Anderson की शादी हुई ब्लॉसम नाम की लेडी से, वो श्रीलंका से आई थी, अंग्रेजी थी, और बोरिंग क्लब बैंगलोर में मुलाकात हुई और उन्होंने वहीं पे शादी कर ली। बाद में 1930 में उनकी बेटी हुई जून नाम की, यानी Kenneth Anderson की उम्र थी 20 साल। और 1934 में उनका बेटा हुआ डोनाल्ड Anderson, जो खुद भी शिकारी बना। 1914 में डोनाल्ड Anderson की डेथ हुई। बाद में Anderson का डिवोर्स हो गया था, तो ये वाइट फील्ड रहने के लिए चले गए थे, इन्हीं की कॉटेज थी और उनकी वाइफ वहीं रही थी बैंगलोर में। उनकी वाइफ की डेथ हो गई थी 1987 में। Kenneth Anderson को दोस्तों बिग गेम हंटिंग बहुत पसंद थी। बिग गेम हंटिंग किसको बोलते हैं? जो बड़े जानवर, हाथी, टाइगर, लेपर्ड, इस तरह के जानवर जो होते हैं, जहाँ Kenneth Anderson का इलाका था। अगर अफ्रीका की बात करोगे तो लायन भी है, बफेलो भी है, तो बिग फाइव बोलते हैं। तो जो बिग गेम हंटिंग बोलते हैं, स्मॉल गेम बोलते हैं छोटे लोमड़ी, डियर वगैरह इस तरह के। तो इनको बड़े जानवर मारने का बड़ा शौक था और गवर्नमेंट के रिकॉर्ड के, इनको क्या था, जब भी कहीं man Eater का कुछ आतंक होता था तो इनको गवर्नमेंट बुलाती थी उसको मारने के लिए। तो साउथ इंडिया में 8 लेपर्ड मारे थे Kenneth Anderson ने गवर्नमेंट के रिकॉर्ड के अकॉर्डिंग, और 7 टाइगर, ये सारे man Eater थे। लेकिन अनऑफिशियली जो लोग बताते हैं, अब देखिए जंगल से आवाज़ आनी शुरू हो गई, वहाँ बहुत खड़खड़ हुई और यहाँ से स्ट्रेस कॉल आई पीकॉक की। बहुत ज़ोर से खड़खड़ खड़ हो रही है, यानी कि कोई भाग रहा है, कोई पीछा कर रहा है। मुझे लगता है कुछ दिख भी सकता है। और प्रॉब्लम क्या है ना दोस्तों, मुझे नॉइज़ कैंसलेशन लगाना पड़ता है, क्योंकि ये जो माइक लगा के मैं बोलता हूँ ना, अगर मैं नॉइज़ कैंसलेशन ना लगाऊँ तो एक सन की आवाज़ आती रहती है, पता नहीं क्या चक्कर है। तो कई लोग बोलते हैं जब वो हेडफोन लगा के सुनते हैं तो वो डिस्टर्ब करती है, तो इसके लिए फिर मैं नॉइज़ कैंसलेशन लगाता हूँ। नॉइज़ कैंसलेशन लगाने से मेरी आवाज़ तो साफ़ आती है, ये जो पीछे से आवाज़ आ रही है ना, जो मैं सुन पा रहा हूँ, ये आपको नहीं सुनाई देगी। अभी झाड़ियों की बहुत आवाज़ आ रही है, ऐसा लग रहा है कोई भाग रहा है। चलो दिखेगा तो मैं कैमरा घुमाऊंगा उधर। तो मैं बता रहा था आपको, तो इन्होंने अनऑफिशियली 18 लेपर्ड मारे थे और 15 या 20 टाइगर मारे थे जो कि man Eater थे, ये रिकॉर्ड में नहीं है। और मैंने पहले भी बताया था जब मैं कॉर्बेट की biography बता रहा था, तो एक बहुत फेमस शिकारी है दोस्तों, मैंने उनका इंटरव्यू किया है, जॉय हुकील। जब मैंने उनका इंटरव्यू किया था तो उन्होंने 35 लेपर्ड मारे थे। उनका भी कॉल आया था, उन्होंने और मारे हैं 10, तो अब करीब वो 45 मार चुके हैं। तो अभी पौड़ी गढ़वाल में रहते हैं, उनसे मेरी बात होती रहती है। तो उन्होंने मुझे बताया था कि अगर आपको हंटिंग स्टाइल सीखनी है, हंटिंग की बारीकियां सीखनी है, डिस्क्रिप्शन सीखना है, तो Kenneth Anderson से बढ़िया कोई नहीं। हालांकि ये बात मैं पहले ही रियलाइज़ कर रहा था, लेकिन जब उन्होंने बोल दिया तो फिर वो ठप्पा लग गया। और जंगल के बारे में जानकारी, जंगल की ब्यूटी, डेयरिंग, तो Jim Corbett है। Kenneth Anderson क्या है, पूरा जानवर का बखान करते थे, सरकमस्टेंसेस बताते थे, फिर चीज़ बताते थे। उसके अलावा Kenneth Anderson ने उन जानवरों के बारे में बताया जिनके बारे में जनरली दूसरों ने नहीं बताया। ढोल, वाइल्ड डॉग, हाइना, ऐसे बहुत सारे जानवरों के बारे में बताया इन्होंने। हालांकि एक man Eater स्लॉथ बेयर भी मारा था, जिसका एक बड़ी फेमस इनकी स्टोरी है। आ, मैं स्लॉथ बेयर ऑफ मैसूर, वो कहानी मैंने की हुई है। उसमें वो भालू था जो कि लोगों को मारता था, थोड़ा सा खा के छोड़ देता था। बड़ी कॉल हो रही है दोस्तों, लेकिन अफसोस ये है कि आपको सुनाई नहीं देंगी। तो ये जंगल की बारीकियां बताते थे कि पेड़ है तो पेड़ के बारे में बताएंगे, जंगल के निवासियों के बारे में कौन सी ट्राइब रहती है, कैसे खाना खाते हैं, कैसे वो गड्ढा खोदते हैं। जैसे कि एक मैं एग्जांपल आपको बताऊं, बायरा एक पुजारी ट्राइब रहती है साउथ इंडिया में, उसका शिकारी था बायरा। ये जंग, जंगल में शिकार करने गए थे, इनको आहट हुई और वहाँ झाड़ियों में छिपे हुए इन्होंने बायरा को पकड़ा। तो वो बोलता है नहीं नहीं मैं तो ऐसे ही आया था, क्योंकि अंग्रेज़ थे, भले ही भारत आज़ाद हो गया था लेकिन अंग्रेज़ों की वैल्यू थी और पुलिस स्टेशन में भी जाओ तो अंग्रेज़ों की सुनवाई थी। तो उसको डर लगा कि साहब मुझे पकड़वा देंगे, तो वो पैर पकड़ने लगा कि नहीं पकड़वाना। तो इन्होंने कहा नहीं मैं तुम्हें नहीं पकड़वाऊंगा, तो मुझे बताओ तुम कैसे मारते हो। तो उसने बताया कि मैं झाड़ी के पास जहाँ पोखर होता है वहाँ एक गड्ढा खोदता हूँ, झाड़ी के पीछे छिप जाता हूँ, सांबर डियर आता है पानी पीने, क्योंकि फ्रेश पानी मिलता है उसको, और मैं झाड़ी के अंदर से ही तीर कमान से उसे मार देता हूँ। और वो भरमार बंदूक भी रखता था, हालांकि भरमार बंदूक भी उनसे छिपाई, सच बोलने के बाद भी उसने बताया नहीं कि भरमार बंदूक है, साइड में थी। और उसने ये भी नहीं बोला कि मैंने किसी को मारा। अभी स्ट्रेस कॉल हुई पीछे उसकी पीकॉक की, वो कॉल तो बहुत हो रही है। तो जब ये पास में ढूंढा तो एक फीमेल सांबर उसने मार के रखी हुई थी झाड़ी के अंदर, बंदूक भी थी। फिर उन्होंने बताया तो उसने माफ़ी मांगी कि ये मेरे जीविका का साधन है और मैं ऐसा करूँगा। फिर वो अपने घर भी ले गया था। घर क्या था, एक गड्ढा था, उसमें रहता था, क्योंकि हाथी बड़ा परेशान करते थे, तो वो झोपड़ी बनाता था तो हाथी तोड़ देते थे, तो उसने गड्ढा सुरंग सी बना ली थी। तो रात को वो गड्ढे में रहता था क्योंकि गड्ढे में हाथी घुस नहीं पाते थे। तो वो उनका बड़ा अच्छा दोस्त बन गया। फिर बहुत सारे शिकार में Kenneth Anderson बायरा को लेके गए, तो पूरा बायरा का जीवन कैसे है पूरा डिस्क्रिप्शन एक एक दिया है। उनका एक दोस्त था रंगा, रंगा के बारे में पूरा डिस्क्रिप्शन दिया है। उन्होंने पूरी ट्राइब्स बताई। अगर रोड की कंडीशन ख़राब है तो इस उनके पास कार थी स्टडबेकर, तो वो कार कैसे जा रही है, कितना टाइम लगा, वो रास्ता कितने देर में हो सकता था और कितनी देर में पहुँचे, एक एक चीज़ का वो बखान करते थे। जैसा कि मैंने पहले बताया कि वो कन्नड़ बहुत अच्छी बोलते थे, वो तमिल बहुत अच्छी बोलते थे, और जैसे कि ये जड़ी बूटियों में विश्वास रखते थे, paranormal activities के बारे में उन्होंने बखान किया है कई, जैसे काला जादू का मैंने बताया कि एक लड़की जिसकी शादी कहीं होने वाली थी, शादी टूट गई क्योंकि वहाँ प्रथा यह थी कि लड़के वाले लड़की वाले को पैसा देंगे। लास्ट मोमेंट पे लड़के के बाप ने बोला कि भाई मेरे पास पैसे नहीं है, तो लड़की के बाप ने शादी तोड़ दी। लड़का लड़की को देखने आ चुका था, तो वो गुस्सा हो गया, तो वो जाके सौ किलोमीटर सौ किलोमीटर दूर, सौ मील दूर जंगल में चल के गया, कहीं से एक तांत्रिक पकड़ा, काला जादू कराया। तीन बजे रात को पूर्णमासी को, ठीक तीन बजे रात को लड़की के पेट में दर्द हुआ। उसको लगा नेचर्स कॉल के लिए जाना है। जब वो गई तो वहाँ पे उसको लौट के आ रही थी, दो आदमी खड़े मिले और बोलते हैं तुमको उस गांव चलना है जहाँ जहाँ का वो लड़का रहने वाला था। तो ये समझ गई कोई चक्कर है, तो बोले अभी नहीं जाऊँगी, सुबह जाऊँगी। तो उन्होंने कहा नहीं अभी चलना पड़ेगा, तो क्योंकि पूर्णमासी की रात थी तो उसको दिख रहे थे कि उन लोगों के पैर नहीं थे। वो बोले हम तुम्हें उठा के ले चल सकते हैं अगर तुम्हें चलने में दिक्कत है। तो जैसे उसने देखा पैर नहीं, चिल्लाई बहुत ज़ोर से। जैसे वो चिल्लाई वो लोग गायब हो गए। तब तक घर वाले आ गए तो उनको लगा बुरा सपना देखा है। उसके बाद दिन में खाना खाया लड़की, कोई दिक्कत नहीं। रात को जब खाती थी चावल और सब्जी, वो वहाँ के लोगों का ट्रेडिशन है, ऐसे गेंद सी बना के खाते हैं, वो मुंह में जाके जलने लगता था और पत्थर निकल आता था। सबके सामने Kenneth Anderson गए, टॉर्च मारी, पूरा मुंह चेक किया, उनके सामने सामने खाना खिलाया और सामने सामने पत्थर निकला। फिर बाद में एक ओझा टाइप का आदमी था जो कि क्रिश्चियन था, इंडियन क्रिश्चियन, वो आया ठीक करने और उसने ठीक कर दिया, वो लड़की ठीक हो गई। ये पूरी घटना उन्होंने एक स्टोरी में लिखी है, ब्लैक ब्लैक मैजिक नाम है उस स्टोरी का। तो वो इस तरह की बातों में भी यकीन करते थे और इसीलिए वो हमेशा अपने साथ एक तावीज़ कैरी करते थे Kenneth Anderson, और उनको दिया था सत्य साईं बाबा ने। तो कहीं भी जाते थे उस तावीज़ के बिना नहीं जाते थे। गाड़ी जैसे मैंने आपको बताया स्टड बेकर कार से चलते थे और राइफल थी उनके पास पॉइंट फोर जीरो फाइव विंचेस्टर, उससे शिकार करते थे। और जंगल से इनको इतना प्यार था, जैसे मैंने बताया बाद में फोटोग्राफर बन चुके थे और इनका कहना था मैं खुद जंगल हूँ, मुझे ऐसा लगता है मैं जंगल में पैदा हुआ हूँ, जंगल ही स्वर्ग है, जंगल ही मेरी दुनिया है और मैं चाहता हूँ कि मैं मरूँ भी तो जंगल में। नौकरी से परेशान होते थे, पर्सनल लाइफ से परेशान होते थे, सीधा जंगल चले जाते थे, कैंपिंग करते थे। उन्होंने बहुत सारी लैंड अलग अलग जगह पे खरीदी हुई थी, तो अपनी ही लैंड में जाके वो कैंपिंग करते थे। क्योंकि एक आध बार ऐसा हुआ कि जब वो गवर्नमेंट रेस्ट हाउस में रुके तो उनको रेंजर ने बोल दिया कि आपके पास परमिशन नहीं है, आप रुक नहीं सकते हो। और डीएफओ साहब आ रहे थे तो उनको निकाल दिया गया। तो वो गए कहीं कैंपिंग करने, वहीं पे किसी ने बताया कि आप एक ज़मीन खरीद सकते हो सौ डेढ़ सौ रुपये की। उनने ऑन द स्पॉट खरीदी और उसी पे कैंपिंग करी। हालांकि अगले दिन डीएफओ साहब से उनकी दोस्ती हो गई और डीएफओ खुद बोले कि आप यहाँ क्यों नहीं रहते, और डीएफओ ने इनवाइट किया तो जिस कमरे से उनको निकाला गया था कि नहीं आपको छोड़ना पड़ेगा, डीएफओ साहब आ रहे हैं, उसी कमरे में डीएफओ साहब ने उनको बुला लिया। लेकिन उनको अपनी ज़मीन पर कैंपिंग करना पसंद था। एक बार उनकी डाकू से भी मुलाकात हुई थी। डाकू था जिसका कि नाम था, नाम मैं भूल गया फ़िलहाल, लेकिन वो डाकू क्या था, बड़ा आतंक का पर्याय था और ये उससे मिलना चाहते थे तो एक बार अपनी ही ज़मीन पे कैंपिंग कर रहे थे। इनका जो दोस्त था रंगा, उनको वो ज़मीन बारह एकड़ ज़मीन थी, उन्होंने रंगा को दी थी कि तुम इसमें खेती करो, अपना खाओ पियो, कोई दिक्कत नहीं है। तो वो झोपड़ी बना के ज़मीन के दूसरे कोने पे रहता था। तो जब ये कैंपिंग करने गए तो रंगा बोला कि सर आप मेरी झोपड़ी में रुक जाओ। ये बोले क्यों, मैं तो कैंपिंग करता हूँ। तो वो बोला कि ऐसा यहाँ एक हाथी, बड़ा दुष्ट हाथी आया हुआ, बड़ा परेशान कर रहा है, झोपड़ी को नहीं तोड़ेगा, क्या पता आपकी कैंपिंग को तोड़ दे।
इन्होंने कहा, गर्मी के दिन चल रहे हैं, मई जून का महीना है, पानी यहाँ पे है नहीं, वनस्पति यहाँ पे है नहीं, सारे हाथी तो कावेरी नदी पे है, यहाँ हाथी कैसे आ सकता है? क्योंकि जंगल की इनको समझ थी। अब रंगा समझ गया कि पकड़ा गया। तो बोला, सर सर मतलब दोराई बोलते थे वहाँ साउथ इंडिया में, दोराई मतलब श्रीमान जी मालिक। तो बोला, दोराई हाथी नहीं है, डाकू है, तो वो आ जाएगा, आपको लूट लेगा, आप मेरे हट में सो जाओ, वो मेरा दोस्त है, यहाँ कुछ नहीं करेगा। तो ये बोले कि तुम उसको खबर भेज दो कि मैं उससे मिलना चाहता हूँ। तो वो डर गया रंगा, बोलता है कि क्या मैं उसका इन्फॉर्मर हूँ जो मैं उसको बोल दूँ? तो ये बोले, मुझे मालूम है तुम हो, लेकिन चिंता मत करो, मैं किसी को बोलूँगा नहीं। रात को इन्होंने कहा मैं कैंपिंग करूँगा। जब कैंपिंग कर रहे थे, रात को नींद खुली, चांदनी रात में देखा एक आदमी बंदूक लेके बाहर खड़ा है, परछाई दिख रही, वो डाकू आ गया था इनको लूटने। इन्होंने समझाया बुझाया, ये डरे नहीं, बैठा। वो डाकू इनके पैर छू के गया। इन्होंने कहा कि तुम डाकू छोड़ दो ये सब डकैती, क्योंकि अंदर से तो परेशान था, और तुम तीन महीने बाद जंगल जंगल के रास्ते मेरे पास आ जाओ बैंगलोर में, मैं तुम्हारे लिए कुछ करूँगा। उसकी बड़ी बड़ी मूछें थी, तो मूछें कटवा के, सिर मुंडवा के वो साधु बन के आया और इनसे मिला। तो वो बोला मुझे साधु का जीवन ही पसंद आ रहा है क्योंकि इसमें भूखा कोई नहीं सोता। तो इन, वो बोला मैं चेन्नई जाके रहूँगा। तो उन्होंने कहा चेन्नई मत जाओ, चेन्नई में तुमको लोग पहचान लेंगे, हैदराबाद जाओ, वहाँ तक तुम्हारे चर्चे नहीं हैं। वो गया। फिर इनकी कभी मुलाकात नहीं हुई, लेकिन बाद में इन्होंने पढ़ा अखबार में कि उस डाकू को उसके साले ने ही गोली मार दी, क्योंकि उसके ऊपर रिवार्ड था पाँच सौ रुपये और पाँच एकड़ ज़मीन, और वो कर्ज में डूबा था। तो अपनी बीवी से मिलने आया था, बीवी भी शामिल थी साले के साथ कि भाई उस भाई का कर्ज निपट जाए, तो खाने में पेस्टिसाइड मिला दिया और बेहोश हुआ, इन्होंने गोली मार दी। तो इस तरह की घटनाएँ भी हुई कि अपनी ही ज़मीन पे कैंपिंग करते थे। और इनकी एक पैरानॉर्मल एक्टिविटी का भी एक दोस्त, अंग्रेज़ दोस्त था, जिसको कि भूत आ जाता था उसके अंदर। तो एक बार ये कैंपिंग कर रहे थे, अचानक वो भूत बन गया, उसकी आवाज़ चेंज हो गई और वो इनको ही गोली मारने जा रहा था। बड़ी समझ बूझ से इन्होंने उसको पकड़ा। फिर मालूम चला कि एक हॉस्टल से कूद के उनके उस दोस्त ने जान दे दी कि उसके अंदर आत्मा आ गई थी और वो आत्मा उनको बोल रही थी कूदो कूदो कूदो। तो पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ में काफ़ी यकीन रखते थे Kenneth Anderson. कंपैरिजन करेंगे जिम कॉर्बेट से तो जिम कॉर्बेट का बहुत कम यकीन था। वो एक कोई ना कोई उसका कारण सोच, उसका रीज़न सोचते थे पीछे। लेकिन दो तीन घटनाओं का जवाब जिम कॉर्बेट के पास नहीं है। जो मशाल जलती हुई दिखी थी पहाड़ पे या ठाक गांव में जो चीख सुनाई दी थी, उसका कोई जवाब नहीं दिया उन्होंने, क्योंकि वो गांव पूरा खाली था, उस पहाड़ पे कोई आ ही नहीं सकता था। और सुबह उन्होंने देखा एकदम खड़ी चट्टान थी, वहाँ चलना ही पॉसिबल नहीं था, माउंटेन गोट ना चल पाए वहाँ पे, और वहाँ आदमी कैसे चल के मशाल लेके आए थे, लेकिन उन्होंने अपनी आंखों से देखा था। दो तीन घटनाएं जिम कॉर्बेट को कमरे के अंदर हुई थी, इसके बारे में मैंने बताया कि वो उनको पैनिक अटैक आते थे, इसलिए वो उसके बारे में बताते नहीं थे और उसके बारे में सोचते भी नहीं थे, सोच के ही डर जाते थे। तो अपनी बुक्स में लिखा नहीं उन्होंने, बाहर की घटनाओं को लिखा।
लेकिन कोई डिस्क्रिप्शन बहुत ज़्यादा नहीं दिया, कोई रीज़न भी नहीं बता पाए। Kenneth Anderson ने पूरा डिस्क्रिप्शन दिया है, पैरानॉर्मल घटनाओं का एक एक बखान किया है, पूरी बातें लिखी हैं और यह भी लिखा है कि आप मेरी बात मानेंगे नहीं, लेकिन ये बात सच है, मेरी आंखों के सामने हुई है और इस बारे में मैं कोई आर्गूमेंट करना नहीं चाहता, क्योंकि आप मेरी बात नहीं मानोगे, मैं आपकी बात नहीं मानूंगा। मैंने जब देखा है तो मैं कैसे कह दूं नहीं देखा है, और आप मानोगे नहीं। तो दोस्तों बस यही सब जानकारी थी Kenneth Anderson के बारे में। उन्होंने बहुत सारी बुक्स लिखी, एक दो नॉवेल भी लिखे। ज़्यादातर बुक्स तो मैं कर चुका हूँ और मैं कर रहा हूँ, धीरे धीरे सारी कंप्लीट कर दूंगा। तो अगर उनकी बुक्स के बारे में स्टोरी नरेशन आपको सुनना है, पुरानी बुक्स मेरे इसी चैनल की प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी, vivek Awasthi, और नई स्टोरीज आपको मिलेंगी मेरे नए चैनल पे जिसका कि नाम है vivek Awasthi wild life stories. तो चलिए दोस्तों, ये थी इन्फॉर्मेशन Kenneth Anderson के बारे में। अब ये इन्फॉर्मेशन जान के शायद आपको और अच्छा लगेगा Kenneth Anderson की स्टोरी सुन के। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलते हैं, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट, वंदे मातरम।